Good morning students. Let's start the today's class with our chapter Our Environment. So we were studying about what are the food chains and food webs. Basically what is a food chain? तो हमने ये समझा था पिछले लेक्चर में, हमने ये पढ़ा था कि फूड चेन्स, बहुत सारी फूड चेन्स मिल करके क्या बना लेती हैं, फूड वेब। ओके, तो फूड चेन के एग्जाम्पल यहाँ पर लेफ्ट साइड में आपको दिख रहे होंगे कि जो प्लांट है उसको, प्लांट को बोलते हैं प्रोड्यूसर। ओके, प्लांट को जो खाता है उसको बोलते हैं प्राइमरी कंज्यूमर। ओके, और जो प्राइमरी कंज्यूमर को खाता है उसको बोलते हैं सेकेंडरी कंज्यूमर, और सेकेंडरी कंज्यूमर को जो खाता है उसको बोलते हैं टर्शरी कंज्यूमर। जैसे सबसे लेफ्ट वाली फूड चेन में आपको दिख रहा होगा कि प्लांट्स को डियर ने खाया, डियर को टाइगर ने खाया, तो प्लांट्स क्या हो गए, प्रोड्यूसर हो गए। हर बार प्लांट्स ही प्रोड्यूसर होते हैं क्योंकि सिर्फ वही एक ऐसे लिविंग ऑर्गेनिज्म है जो खुद से अपना खाना बनाने में केपेबल हैं। ओके, प्लांट्स को खाया डियर ने, डियर को खाया टाइगर ने। ओके, तो प्लांट्स क्या हो गए, प्रोड्यूसर। तो प्लांट क्या हो गया, प्रोड्यूसर। इस प्रोड्यूसर को यानी प्लांट को डियर ने खाया, डियर क्या हो गया, प्राइमरी कंज्यूमर। ओके, और डियर को टाइगर ने खाया तो टाइगर क्या हो गया, सेकेंडरी कंज्यूमर। ओके, फिर ऐसे ही हम बी वाले डायग्राम में देखते हैं तो बी वाले डायग्राम में आपको दिख रहा होगा ग्रास दिख रही होगी। ग्रास को खाया ग्रास हॉपर ने, ग्रास हॉपर को खाया फ्रॉग ने, फ्रॉग को खाया स्नेक ने, और स्नेक को खाया ईगल ने। ओके, तो आपको दिख रहा होगा क्लियरली जो ये ग्रास है, ग्रास हो गई प्रोड्यूसर क्योंकि इट इज़ अ प्लांट, ये एक प्लांट है और प्लांट हमेशा क्या होते हैं, प्रोड्यूसर होते हैं। ठीक है, इस ग्रास को यानी इस प्रोड्यूसर को खाया क्या, प्राइमरी कंज्यूमर ने यानी ग्रास हॉपर ने, इस टिड्डे ने खाया। ओके, जिसको बोलते हैं हम ग्रास हॉपर। ग्रास हॉपर को खाया फ्रॉग ने तो फ्रॉग हो गया सेकेंडरी कंज्यूमर। फ्रॉग को खाया स्नेक ने, स्नेक हो गया टर्शरी कंज्यूमर। और स्नेक को खाया वल्चर ने या ईगल ने, तो ईगल क्या हो गया, क्वांटनरी कंज्यूमर। ओके, तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा बड़ी फूड चेन आपको बी में देखने मिलेगी। फिर उसके बाद सी वाली फूड चेन में आप देखिएगा कि प्लांट को खाया स्कॉर्पियन ने, तो प्लांट हो गया प्रोड्यूसर, स्कॉर्पियन हो गया प्राइमरी कंज्यूमर, स्कॉर्पियन को खाया फिश ने, फिश हो गया सेकेंडरी कंज्यूमर, और फिश को खाया हेरन ने, हेरन मतलब बगुला, तो बगुला हो गया क्या, टर्शरी कंज्यूमर। ओके, तो ये पूरी फूड चेन के एग्जाम्पल यहाँ पर लिखे हुए हैं। ये तीन तरह की फूड चेन यहाँ पर बनी हुई है। ओके, इन सारी फूड चेन्स को मिला करके बन जाता है फूड वेब, जो कि यहाँ पर आपको फूड वेब दिख रहा होगा। ओके, ये आपको फूड वेब दिख रहा होगा, इसमें आप देख सकते हैं कि बहुत सारी फूड चेन आपस में कनेक्टेड होती हैं। देखिए यहाँ पर प्रोड्यूसर भी बहुत सारे दिए हुए हैं आपको, बड़े-बड़े ट्रीज से लेकर छोटी-छोटी ग्रासेस भी दिख रही होंगी, ठीक है। और इन ट्रीज़ और ग्रासेस को खाने वाले बहुत सारे अलग-अलग प्राइमरी कंज्यूमर आपको दिख रहे होंगे। तो इन प्राइमरी कंज्यूमर्स में आपको दिख रहा होगा, सबसे लेफ्ट साइड में देखें तो स्कॉर्पियन और दूसरे इंसेक्ट बने हुए हैं, वो प्लांट्स को खाते हैं। फिर दूसरे प्लांट्स भी प्लांट्स को खाते हैं, ओके, दूसरे प्लांट भी प्लांट को फीड करते हैं। फिर आप देखेंगे कुछ कीड़े मकोड़े और बने हैं। फिर रैट बना है, रैट भी प्लांट को खाता है। फिर रैबिट बना है, रैबिट भी ग्रास को खाता है, ओके। फिर गोट बनी, गोट भी ग्रास को खाती है, ओके। तो ये सारी आपस में फूड चेन्स जब कनेक्टेड हो जाती हैं तो इसको बोलते हैं फूड वेब, ओके। तो I hope आप लोगों को ये फूड वेब क्लियर हो रहा होगा कि क्या होता है फूड वेब, ओके। चलिए अब मैं रीड करूँगा फूड चेन की एक एक लाइन को और आपको क्लियरली एक्सप्लेन करूँगा, ओके। तो in activity 15.4 we have formed a series of organisms feeding on one another. Activity 15.4 में हमने ये देखा कि बहुत सारे ऑर्गेनिज्म एक दूसरे पे फीड कर रहे हैं। This series और organisms taking part at various biotic levels form a food chain. ये जो सीरीज़ ऑफ ऑर्गेनिज्म है जो हम देख रहे हैं, ये सब मिल करके क्या बना लेते हैं, फूड चेन। जैसे हमने यहाँ पर देखा था कि प्लांट्स को खाने वाला डियर, डियर को खाने वाला टाइगर। तो ये जो सीरीज़ है इनमें जितने एनिमल्स इन्वॉल्व हुए वो बना लेते हैं food chain, okay. Each step और level of the food chain forms a trophic level. Her step या फूड चेन का जो लेवल है वो क्या बना लेता है, एक ट्रॉफिक लेवल बना लेता है। ये ट्रॉफिक लेवल क्या होता है, देखिए ट्रॉपिक लेवल, देखिए ट्रॉपिक लेवल को एक ट्रायंगल से रिप्रेजेंट किया जाता है, जैसे यहाँ पर आपको दिख रहा होगा। तो ये जो ट्रायंगल है ये ट्रॉपिक लेवल रिप्रेजेंट कर रहा है। कैसे रिप्रेजेंट कर रहा है, कैसे ये ट्रॉपिक लेवल को बता रहा है, आप देखिए सबसे नीचे का जो ट्रॉपिक लेवल है, इसमें चार ट्रॉपिक लेवल दिए हुए हैं। सबसे नीचे वाला जो अब हमको लाइट ब्लू कलर से दिख रहा है, फिर उसके ऊपर ग्रीन वाला, फिर उसके ऊपर पीच कलर जो है, फिर उसके ऊपर yellow colour, light yellow colour. तो ये चार ट्रॉपिक लेवल हैं। सबसे नीचे वाला जो बेस है वो सबसे बड़ा है। सबसे बड़े होने का रीज़न ये है कि प्रोड्यूसर यानी ग्रीन प्लांट्स सबसे ज़्यादा प्रेजेंट होते हैं। ग्रीन प्लांट्स के बाद प्रेजेंट होते हैं ग्रीन प्लांट्स को खाने वाले छोटे-छोटे जानवर, ओके। फिर ग्रीन प्लांट्स को खाने वाले छोटे-छोटे जानवर के बाद आते हैं थोड़े बड़े जानवर, ओके। फिर उसके बाद आते हैं सबसे बड़े जानवर। तो ग्रीन प्लांट्स को जो खाता है यानी प्रोड्यूसर्स को जो खाता है उसको बोलते हैं प्राइमरी कंज्यूमर।
प्राइमरी कंज्यूमर को खाने वाला सेकेंडरी कंज्यूमर, सेकेंडरी को खाने वाला टर्शरी, कुल मिलाकर ये एक फूड, अ, चेन की ट्रॉपिक लेवल है, ये एक तरह का ट्रॉपिक लेवल है। ओके, तो चलिए आगे बढ़ते हैं और इस चैप्टर को रीड करते हैं आगे। ईच स्टेप और level of the food chain forms a trophic level. हर एक स्टेप, हर एक लेवल जो है फूड चेन का वो क्या बना लेता है, trophic level. The autotrophs और the producers are at first trophic level. जो ऑटोट्रॉप्स या प्रोड्यूसर होते हैं ये पहले ट्रॉपिक लेवल पे आते हैं। They fix up the solar energy and make it available for heterotrophs और the consumers. ये सोलर एनर्जी को फिक्स करते हैं और ये हीटरोट्रॉप्स या कंज्यूमर्स के लिए सोलर एनर्जी को अपने थ्रू अवेलेबल बनाते हैं। कैसे? देखिए क्या, क्या होता है, ये जो ऑटोट्रॉप्स या प्रोड्यूसर होते हैं, ये ऑटोट्रॉप्स या प्रोड्यू-, प्रोड्यूसर जो होते हैं ये सनलाइट की मदद से अपनी जो, अ, एनर्जी है वो गेन करते हैं या अपना खाना बनाते हैं और उस खाने से इनको मिलती है एनर्जी। उस एनर्जी को उस प्लांट को जब दूसरे ऑर्गेनिज्म खाते हैं, जैसे बकरी ने किसी प्लांट को खा लिया तो उस प्लांट में जितनी एनर्जी थी जो उसको फूड से मिली वो उस एनर्जी का टेन परसेंट कहाँ चला जाता है, उस गोट के पास। अब उस गोट को जो खाएगा तो गोट के पास जो भी एनर्जी आई उसका टेन परसेंट चला जाता है अगले जानवर के पास जो गोट को खाएगा। तो इस तरह से ten percent law of Lindeman काम करता है। ओके, the herbivores और the primary consumer come at the second. Herbivores यानी जो घास खाने वाले जानवर होते हैं या प्राइमरी कंज्यूमर होते हैं वो सेकेंड लेवल पे आते हैं। हर्बीवोर मतलब प्राइमरी कंज्यूमर, ये सेकेंड लेवल पे आते हैं। स्मॉल कार्निवोर और the secondary consumers at the third and larger carnivores और tertiary consumers from the fourth trophic level. तो चौथा ट्रॉपिक लेवल कौन बनाता है, टर्शरी कंज्यूमर्स। ओके, ये फोर्थ ट्रॉपिक लेवल बनाते हैं। We know that the food we eat acts as a fuel to provide us energy. जो खाना हम खाते हैं वो एक तरह का हमारे लिए फ्यूल का काम करता है। जैसे गाड़ी को चलाने के लिए फ्यूल की ज़रूरत होती है, वैसे हमारे शरीर को चलाने के लिए खाने की ज़रूरत होती है। Thus the interactions among various components of the environment involves flow of energy from one component of the system to another. इस लाइन का मतलब ये है कि जो अलग-अलग कंपोनेंट्स, कंपोनेंट्स का मतलब यहाँ पर जानवर से है, जो अलग-अलग जानवर दिए हुए हैं यहाँ फूड चेन में, वो आपस में इंटरेक्ट भी करते हैं, एक दूसरे से एक Environment शेयर करते हैं। जैसे हम इंसान हैं तो हम कुत्तों के साथ भी अपना Environment शेयर करते हैं, बिल्ली के साथ भी, गाय के साथ भी, तो अलग-अलग जानवरों के साथ हम अपना Environment शेयर करते हैं। उसी तरह जंगली जानवर भी अलग-अलग जानवरों के साथ अपना Environment शेयर करते हैं। As we have studied, the autotrophs capture energy present in the sunlight and chemical it into convert it into chemical energy. तो जो ऑटोट्रॉप्स होते हैं, ऑटोट्रॉप्स मतलब ग्रीन प्लांट्स, वो सनलाइट की एनर्जी से फोटोसिंथेसिस प्रोसेस से कार्बोहाइड्रेट बना लेते हैं। और ये कार्बोहाइड्रेट क्या है, एक केमिकल एनर्जी है। तो सनलाइट क्या हो गई, सनलाइट हो गई लाइट एनर्जी, तो लाइट एनर्जी से केमिकल एनर्जी बन जाती है। This energy supports all the activities of the living world. ये जो एनर्जी है ये सारी एक्टिविटीज़ को सपोर्ट करती है लिविंग वर्ल्ड की, ठीक है। From autotrophs the energy goes to the heterotrophs and decomposers. तो ऑटोट्रॉप्स यानी ग्रीन प्लांट्स को हीटरोट्रॉप्स खाते हैं, ठीक है, और डिकम्पोजर खाते हैं। हीटरोट्रॉप्स और डिकम्पोजर ग्रीन प्लांट्स को खाते हैं, ठीक है। However as we saw in the previous chapter on sources of energy, हमने प्रीवियस चैप्टर जो था हमारा सोर्सेज ऑफ एनर्जी, उसमें हमने ये देखा था कि वन फॉर्म ऑफ एनर्जी जो है वो दूसरे फॉर्म में चेंज हो जाती है, एनर्जी का एक फॉर्म दूसरे फॉर्म में चेंज हो जाता है, ठीक है। तो ये law of conservation of energy भी यही बोलता है, okay. Some energy is lost, some energy is lost to the environment in forms which can not be used again. कुछ एनर्जी जो है वो Environment में लॉस्ट हो जाती है ऐसे फॉर्म्स में जो दोबारा यूज़ नहीं की जा सकती। The flow of energy between various components of the environment has been extensively studied and it has been found that the green plants in the terrestrial ecosystem capture about 1% of the energy of the sunlight that falls on their leaves and convert it into food energy. यहाँ पर ये समझाने की कोशिश कर रहा है, जो ग्रीन प्लांट्स होते हैं, जो हरे भरे पेड़ होते हैं, वो सनलाइट से अगर उनको 100 किलो कैलोरी मिल रही है तो उसका वो सिर्फ 1% यूज़ कर पाते हैं, यानी सिर्फ 1 किलो कैलोरी ले पाते हैं, ठीक है। अगर 1000 किलो कैलोरी अगर सनलाइट मिल रही है तो उससे सिर्फ 10 किलो कैलोरी वो यूज़ कर पाते हैं, ठीक है। तो ये जो 10 किलो कैलोरी है इसका 10% यानी इसका 10% हो गया 1, तो 1 किलो कैलोरी जो है वो इन प्लांट्स को खाने वालों के पास मिलेगी, ठीक है। अगर इस प्लांट को बकरी ने खाया तो उसके पास 1 किलो कैलोरी ही आएगी, okay. When green plants are eaten by primary consumers a great deal of energy is lost. जब जो हरे भरे पेड़ हैं वो प्राइमरी कंज्यूमर्स के द्वारा खा लिए जाते हैं तो बहुत सारी एनर्जी लॉस्ट होती है, ओके, बहुत सारी एनर्जी लॉस होती हीट के फॉर्म में, ठीक है। Some amount goes into digestion and in doing work. कुछ अमाउंट जो है वो डाइजेशन में चला जाता है। डाइजेशन मतलब क्या होता है? खाना पचाने में और काम करने में। और जो बाकी का अमाउंट है वो ग्रोथ और रिप्रोडक्शन में चला जाता है। बाकी का जो अमाउंट है, एनर्जी की बात हो रही है, वो कहाँ चला जाता है? ग्रोथ और रिप्रोडक्शन में। An average of 10% of the food is eaten, food eaten is turned into its own body. एक लगभग 10% जो खाना खाया गया है वो, अ, हमारी बॉडी में जो खाना है उससे 10% ही यूटिलाइज होता है, okay.
मतलब टेन परसेंट जो खाना हमने खाया है उसका टेन परसेंट ही हमारी बॉडी को मिलता है। And made available for the next level of consumers. और ये जो टेन परसेंट है यही अगले लेवल के लिए बचता है। ओके, कुल मिला करके जैसे घास है, घास में अगर कितनी एनर्जी है हंड्रेड किलो कैलोरी, तो घास को खाने वाली जो बकरी है उसमें सिर्फ टेन किलो कैलोरी जाएगी, बकरी को खाने वाले शेर में सिर्फ वन किलो कैलोरी जाएगी। इसीलिए जो टॉप लेवल कंज्यूमर होते हैं जैसे शेर वगैरह हो गए, उनको बार बार खाने की ज़रूरत होती है। ओके, वो उनको बार बार भूख लगती है, लेकिन प्लांट्स के साथ ऐसा नहीं होता है। Okay, when green plants are eaten by primary consumers, जब ग्रीन प्लांट्स को प्राइमरी कंज्यूमर खा लेते हैं तो एक great deal of energy is lost as heat to the environment. एक बहुत बड़े अमाउंट में एनर्जी लॉस होती है Environment में। Some amount goes into digestion and in doing work. कुछ अमाउंट जो है वो डाइजेशन में चला जाता है और काम करने में चला जाता है, और बाकी का जो अमाउंट है वो ग्रोथ और रिप्रोडक्शन में चला जाता है। An average of ten percent of the food eaten is turned into its own body. लगभग दस परसेंट जो फूड हमने खाया है वो बॉडी में यूज़ होता है और वही अगली जनरेशन के लिए, आ, मतलब अगली जो फूड चेन का जो अगला पार्ट है उसके लिए एक्सेसिबल होता है। Therefore ten percent can be taken as an average value for the amount of organic matter. जो टेन परसेंट है वही एक तरह का एक एवरेज वैल्यू है for the amount of organic matter that is present at each step and reaches the next level of consumers. Since so little energy is available for the next level of consumers, food chains generally consist of only three or four steps. बहुत कम एनर्जी बची हुई है, बचती है अगले लेवल के लिए। जैसे हमने देखा कि अगर घास में सौ किलो कैलोरी एनर्जी है तो उसका टेन परसेंट ही आगे शिफ्ट होगा, मतलब घास को जो खाएगा उसको सिर्फ हंड्रेड का टेन परसेंट ही मिलेगा, मतलब टेन किलो कैलोरी ही मिलेगा। तो घास को सपोज गाय खा गई तो गाय को सिर्फ टेन किलो कैलोरी एनर्जी ही मिलेगी। गाय को शेर खा गया तो उसको सिर्फ वन ही वन किलो कैलोरी ही एनर्जी मिलेगी। ठीक है, तो ये ट्रॉपिक लेवल जैसे जैसे बढ़ता जाता है तो वैसे एनर्जी का फ्लो जो है वो कम होता जाता है। There are generally a greater number of individuals at lower trophic level of an ecosystem. हम देखते हैं कि जो लोअर ट्रॉपिक लेवल होता है, लोअर ट्रॉपिक लेवल का मतलब क्या होता है, प्राइमरी कंज्यूमर की बात हो रही है यहाँ पर। तो प्राइमरी कंज्यूमर में जो मैं आपको बताऊँ कि बहुत सारे इंडिविजुअल आ जाते हैं लोअर ट्रॉपिक लेवल पे। ओके, तो the length and complexity of food chains vary greatly. जो लेंथ मतलब फूड चेन की लंबाई और कॉम्प्लेक्सिटी है। कॉम्प्लेक्सिटी का मतलब क्या होता है, कॉम्प्लेक्स का मतलब क्या होता है? कॉम्प्लेक्स मतलब होता है दो या दो से ज़्यादा चीज़ों से बना। तो फूड चेन में बहुत सारे जानवर आ जाते हैं, ओके, दो से ज़्यादा जानवर आ जाते हैं, तो एक कॉम्प्लेक्सिटी होती है फूड चेन्स की। तो ये अलग-अलग हो सकती है, मतलब किसी में दो जानवर आ सकते हैं, किसी में दस भी आ सकते हैं, किसी में पाँच भी आ सकते हैं, ओके। जितनी बड़ी फूड चेन होगी उतने ज़्यादा जानवर आएंगे। Each organism is generally eaten by two or more other kinds of organism. Her organism, हर जा-, जानवर जो है वो दो या दो से ज़्यादा जानवरों के द्वारा खाया जाता है। जैसे हम घास की बात करें तो घास को बकरी भी खाती है, खरगोश भी खाता है, ग्रास हॉपर भी खाता है, ओके। वहीं अगर हम, अ, बात करें दूसरी चीज़ों की, okay, so instead of straight line food chain, okay, straight line food chain, अ, को अगर हम हटा दें तो relationship can be shown as a series of branching lines called food web. तो अगर if you remove straight line food chain, straight line food chain का मतलब क्या होता है? जो सीधी चलती है, ओके, मतलब स्ट्रेट लाइन फूड चेन का मतलब घास है तो घास को ग्रास हॉपर ही खाएगा, ग्रास हॉपर है तो ग्रास हॉपर को, अ, चूहा ही खाएगा, चूहा है तो चूहे को, अ, मेंढक ही खाएगा, ओके। तो ये जो फूड चेन का स्ट्रेट लाइन है तो ये अलग-अलग हो सकता है, ओके, इसमें ब्रांचिंग निकल सकती है। तो ये फूड चेन का जो सीरीज़ है ये अलग-अलग हो सकता है, okay. From the energy flow diagrams, energy flow diagram से दो चीज़ें क्लियर होती हैं। ये जो एनर्जी फ्लो डायग्राम मतलब होता है कि हर ट्रॉपिक लेवल पे कैसे एनर्जी टेन परसेंट होती जाती है, तो वो दो चीज़ें क्लियर होती है। Firstly the flow of energy is unidirectional. जो एनर्जी का फ्लो है वो यूनिडायरेक्शनल होता है। यूनिडायरेक्शनल का मतलब क्या है कि हमेशा प्रोड्यूसर से लेकर के टॉप लेवल कंज्यूमर तक ही जाएगा फ्लो। ऐसा कभी नहीं होगा कि, अ, पेड़ जो है वो किसी शेर को खा ले, ऐसा कभी नहीं हो सकता, ओके। तो हमेशा पेड़ को ही पहले खाया जाएगा, फिर पेड़ को खाने वाले को खाया जाएगा, फिर उसको खाने वाले को खाया जाएगा। मतलब प्रोड्यूसर को पहले खाया जाएगा, फिर प्राइमरी कंज्यूमर, फिर सेकेंडरी, फिर टर्शरी, ओके। तो from the energy flow diagrams two things become clear. दो चीज़ें हमको साफ होती हैं एनर्जी फ्लो डायग्राम से। क्या? The flow of energy is unidirectional, the energy that is captured by the autotrophs does not revert back to the solar input and the energy which passes to the herbivores does not come back to the autotrophs. कुल मिलाकर यहाँ इसने ये बोल दिया कि जो एनर्जी ऑटोट्रॉप्स ने ली है वो ऐसा नहीं होगा कि वो एनर्जी, अ, का फ्लो रिवर्ट हो जाए। रिवर्ट मतलब कार्निवोर जो है, जो टॉप लेवल कंज्यूमर है, वो सबसे ज़्यादा एनर्जी उनको मिले और जो हर्बीवोर है उनको सबसे कम एनर्जी मिले। हर्बीवोर को ज़्यादा मिलेगी, उससे कम कार्निवोर को मिलेगी, okay.
तो ये एक तरह का चेन ऑफ इवेंट है। ओके, जैसे मैंने बताया था कि जो प्रोड्यूसर होता है हमेशा उसके पास सबसे ज़्यादा एनर्जी होती है, उसके बाद प्राइमरी कंज्यूमर, उसके बाद secondary consumer. As it moves progressively, मतलब जैसे जैसे ये हायरार्की में बढ़ता जाता है, हायरार्की का मतलब जैसे जैसे ये स्टेप बाय स्टेप बढ़ता जाता है through the various trophic levels, it is no longer available to the previous level. जैसे जैसे ये बढ़ता जाता है तो ये प्रीवियस लेवल के लिए अवेलेबल होता ही नहीं। Secondly, the energy available at each trophic level gets diminished progressively. तो हर ट्रॉपिक लेवल में जो एनर्जी अवेलेबल है वो धीरे धीरे कम होती जाती है। क्यों कम होती जाती है? क्योंकि एनर्जी का लॉस होता जाता है हर लेवल पे। Okay, another interesting aspect of food chain is how unknowingly some harmful chemicals enter our body through food chain. दूसरा आस्पेक्ट ये है कि कैसे अनवांटेड केमिकल हमारे खून में आ जाते हैं। कैसे अनवांटेड केमिकल आ जाते हैं? सपोज प्लांट है, प्लांट पे जहरीली दवाइयों का यानी इंसेक्टिसाइड और पेस्टिसाइड का छिड़काव किया गया। अब उस प्लांट को अगर किसी इंसेक्ट ने खा लिया, इंसेक्ट को फ्रॉग ने खा लिया, फ्रॉग को सपोज इंसेक्ट है, है ना, इंसेक्ट ने किसको खा लिया? उस प्लांट को खा लिया। अब उस इंसेक्ट को हेन ने खा लिया या गोट ने खा लिया, हेन ने खा लिया सपोज मुर्गी ने, ओके, मुर्गी ने उस कीड़े को खा लिया, ठीक है। अब मुर्गी को जो इंसान खाएगा तो उसको, उसके अंदर वो केमिकल यानी वो फर्टिलाइज़र, वो पेस्टिसाइड जो है वो आ जाएगा और उसकी बॉडी को हार्म पहुंचाएगा। ओके, क्योंकि जो हम पेस्टिसाइड और इंसेक्टिसाइड डालते हैं वो जहर होता है। Okay, you have read in class ninth how water gets polluted. आपने क्लास नाइन्थ में पढ़ा है कि कैसे पानी जो है वो गंदा हो जाता है। One of the reasons is the use of several pesticides and other chemicals to protect our crops. एक बहुत बड़ा रीज़न ये है कि बहुत सारे पेस्टिसाइड्स का यूज़ और दूसरे केमिकल्स का यूज़ किया जाता है ताकि क्रॉप्स को प्रोटेक्ट रखा जा सके, क्रॉप्स को बचा कर रखा जा सके। किससे बचा कर रखा जा सके? कीड़े मकोड़ों से और बीमारियों से। तो क्रॉप्स को यानी फसलों को कीड़े मकोड़ों और बीमारियों से बचाने के लिए पेस्टिसाइड और इंसेक्टिसाइड छिड़के जाते हैं। These chemicals are either washed down into the soil और into the water bodies. तो ये जो केमिकल है ये या तो फिर सॉइल में धुल करके पहुँच जाते हैं। कैसे? सपोज़ हमने पेस्टिसाइड और इंसेक्टिसाइड छिड़के खेत में, अब बारिश हो गई तो वो पेस्टिसाइड और इंसेक्टिसाइड जो पत्तियों में थे वो बह करके मिट्टी में आ गए और मिट्टी को बर्बाद करने लग गए। मिट्टी की फर्टिलिटी कम हो जाती है पेस्टिसाइड और इंसेक्टिसाइड से। Okay, from the soil these are absorbed by the plants along with water and minerals, and from the water bodies they are taken up by aquatic plants. Okay, ये जो पेस्टिसाइड और इंसेक्टिसाइड हैं ये एक्वेटिक प्लांट्स और एनिमल्स के द्वारा ले लिए जाते हैं। कैसे?
वो हमने प्लांट के ऊपर छिड़काव किया इंसेक्टिसाइड और पेस्टिसाइड का, प्लांट के ऊपर जैसे ही हमने उसका छिड़काव किया, ऊपर से बारिश हुई और बारिश होते ही वो जो पानी है, वो जो पानी है बारिश का, वो प्लांट्स के ऊपर गिर करके, प्लांट्स के ऊपर गिर करके इंसेक्टिसाइड और पेस्टिसाइड जो है उसको बहा करके सॉइल में छोड़ देगा। ठीक है, जब और ज़्यादा बारिश होगी और खेत पूरा का पूरा पानी से भर जाएगा तालाब की तरह, तो वो इंसेक्टिसाइड और पेस्टिसाइड धीरे से उस खेत से बाहर निकलेगा। और आसपास कोई नदी होगी तो उसमें अगर पानी जा रहा होगा वहाँ का, तो उस नदी में वो इंसेक्टिसाइड और पेस्टिसाइड चला जाएगा। ठीक है, तो ऐसे ऐसे करके ये जो इंसेक्टिसाइड और पेस्टिसाइड है ये आगे जाके हार्म करते हैं। ओके, चलिए इस चेन को समझ लेते हैं जो यहाँ पर बनी हुई है, क्योंकि ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट चेन है। तो आप देखेंगे सनलाइट जो है, सनलाइट का यूज़ करते हैं प्रोड्यूसर, प्रोड्यूसर को खाते हैं। प्रोड्यूसर मतलब क्या होता है? प्लांट्स। प्लांट्स को खाते हैं हर्बीवोर्स। हर्बीवोर्स मतलब ग्रास ईटिंग एनिमल्स। ओके, वो प्लांट्स को खाते हैं। हर्बीवोर्स को खाते हैं कार्निवोर्स, कार्निवोर्स को खाते हैं टॉप लेवल कार्निवोर। ओके, तो ये पूरी सीरीज ऑफ इवेंट्स है। ओके, यहाँ पर थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं हम। This is, this is one of the ways in which they enter the food chain. जो पेस्टिसाइड और इंसेक्टिसाइड है, जो जहरीली चीज़ें हैं, वो इस तरह से फूड चेन में एंटर करती हैं। ठीक है, हमने, अ, फसल में डाल दिया, फसल को जिसने भी खाया वो उसमें चला गया। ओके, तो कुल मिलाकर ये ऐसे बढ़ता जाता है। As these chemical are non degradable, ये जो केमिकल्स होते हैं ये कभी ख़त्म नहीं किए जा सकते आसानी से। These get accumulated progressively at each trophic level, तो ये हर ट्रॉपिक लेवल में धीरे धीरे ये केमिकल्स जो हैं वो आ रहे हैं। As human beings occupied a top level in any food chain, किसी भी फूड चेन में सबसे ऊँचा लेवल जो है वो किस जानवर का? ह्यूमन बीइंग का। ओके, इंसानों का लेवल सबसे ऊँचा है फूड चेन में, क्योंकि इंसानों को सिर्फ इंसान मार सकते हैं, जानवर बहुत कम ऐसा होता है कि इंसानों को मारते हैं। आजकल तो बहुत कम देखने मिलता है, पहले होता था। The maximum concentration of these chemicals get accumulated in our body. Okay, जो मैक्सिमम कंसंट्रेशन मतलब मैक्सिमम जो इनका अमाउंट है पेस्टिसाइड और इंसेक्टिसाइड का, जो जहर का मैक्सिमम अमाउंट है वो हमारी बॉडी में धीरे धीरे आ जाता है। This phenomena is known as biological magnification. तो बायोलॉजिकल मैग्निफिकेशन यही है। अगर मैं क्वेश्चन पूछूँ कि what is biological magnification, तो जो हार्मफुल केमिकल्स वगैरह धीरे धीरे फूड चेन में आकर के हमारी बॉडी तक भी पहुँच जाता है, उसी को बोलते हैं बायोलॉजिकल मैग्निफिकेशन। तो as human beings occupy the top level in the any food chain, the maximum concentration of these chemicals get accumulated in our bodies. बहुत सारे जो केमिकल्स हैं वो अपने हमारी बॉडीज़ में एक्युमुलेट हो जाते हैं। This phenomena is known as biological magnification. इस फिनोमेना को क्या बोलते हैं? Biological magnification. This is the reason why our food grains such as wheat and rice, vegetables and fruits and even meat contains varying amounts of pesticide residues. तो यही रीज़न है कि जो वेजिटेबल फ्रूट्स और जो मीट वगैरह है वो उसमें बहुत सारे पेस्टिसाइड वगैरह होते हैं। They can not always be remove by washing और अदर मीन्स। ये हमेशा धुलने से नहीं जाते, वो तो अंदर पहुँच जाते हैं जा-, जानवर के अंदर। तो अगर हमने जानवर को खाया या उस सब्ज़ी को खाया जिसमें वो अंदर तक पहुँच गया है तो वो हमारी बॉडी में भी पहुँचेगा और एक बुरा असर करेगा। Okay, so students, I hope आप लोगों को आज के लेक्चर के में क्लियरिटी लगी होगी, आज का लेक्चर समझ में आया होगा थोड़ा बहुत। आज के लेक्चर में स्टूडेंट्स हमने फूड चेन और फूड वेब के बारे में जाना, फिर हमने ये समझा कि, अ, कैसे फूड चेन के थ्रू हार्मफुल, अ, जहरीले फर्टिलाइज़र जो हैं, जहरीले केमिकल जो हैं वो हमारी बॉडी में आ जाते हैं, जिसको हम बोलते हैं बायोलॉजिकल मैग्नीफिकेशन। ओके, तो ये सारी चीज़ें पढ़ी हमने। सो स्टूडेंट्स I hope आप लोगों को आज की क्लास समझ में आई होगी, अच्छी लगी होगी। और मेरी ये रिक्वेस्ट है कि घर पर इस चैप्टर की रीडिंग करते रहिए। Okay, so that's all for now guys, thank you so much.